हर पल बीते लम्हों की अनुगूंज है। हर पल बीते लम्हों की अनुगूंज है।
नमस्कार श्रोताओं, कार्यक्रम अनुगूंज की आज की कड़ी में आपका स्वागत करते हैं हम मंगत राम।
और तपस्या। श्रोताओं, अनुगूंज की आज की कड़ी में हम आपका परिचय करवाएँगे हिंदी साहित्य जगत के एक ऐसे व्यक्तित्व से जो न सिर्फ एक मूर्धन्य हिंदी साहित्यकार के पुत्र थे, अपितु स्वयं हिंदी के एक चोटी के साहित्य जनक थे।
जी हाँ, आज हम आपका परिचय करवाएँगे लेखक Munshi Premchand के पुत्र हिंदी साहित्यकार Amrit Rai से।
Amrit Rai का जन्म 3 सितंबर 1921 को उत्तर प्रदेश के कानपुर में हुआ था। इनके पिता Munshi Premchand हिंदी के लेखक और संपादक थे। इनकी माता का नाम शिवरानी देवी था। Amrit Rai का पैतृक गाँव लमही था और उनका बचपन इसी गाँव में बीता।
अपने पैतृक गाँव लमही और अपने पैतृक घर की बचपन की यादें साझा करते हुए Amrit Rai ने आकाशवाणी को बताया था।
बनारस शहर से कोई चार मील की दूरी पर है आज़मगढ़ रोड पर, ये हमारा गाँव पड़ता है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
और मुझे अपने जिस बचपन की याद है, इधर तो बहुत एक ज़माना समझो कि आधी शताब्दी से रहने का इत्तेफ़ाक नहीं हुआ वहाँ, लेकिन उसके पहले की तमाम स्मृतियाँ मेरी गाँव की हैं,
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
आकाशवाणी संग्रहालय की recording.
क्योंकि मैं जैसे लखनऊ में पढ़ता था तो गर्मी की छुट्टियों में सीधे हम लोग लमही आ जाते थे और लमही में मेरे तमाम दोस्त
This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
थे। बराबर आता जाता रहा हूँ मैं, रह नहीं पाया कभी।
This is All India Radio Archives recording.
अरे तुमने जो परजाते के फूल कहानी अगर मेरी देखी हो तो उसमें जिस आँगन में बैठ के हम लोग खेल रहे हैं वही उसी घर का आँगन है।
आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग। This is All India Radio Archives recording.
बड़ा खूबसूरत था, बिल्कुल सादा था, उसमें कुछ नहीं था, यानी कि किसी तरह की सजावट बनावट कुछ नहीं, लेकिन हाँ वो बस इतना था कि बच्चे खूब वहाँ ऊधम मचाते थे और बड़ी चौड़ी चौड़ी उसकी दीवारें थीं।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
और शाम होते ही मेरी जो बड़ी अम्मा थी वो दिया लेस देती थी।
1926 में Munshi Premchand लखनऊ आ गए, जहाँ Amrit Rai ने सेंटिनियल स्कूल से पढ़ाई की। Amrit Rai बचपन से ही मेधावी छात्र थे। पाठ्यक्रम के अतिरिक्त वो Munshi Premchand से हिंदी उर्दू भी पढ़ते थे।
अपने विद्यालय के विषय में बताते हुए Amrit Rai ने कहा था,
मेरी जो आरंभिक शिक्षा दीक्षा हुई वो लखनऊ में ही हुई। लखनऊ हम लोग गए हैं करीब सन 26 में। अंग्रेजी स्कूल एक होता था वहाँ कि लखनऊ क्रिश्चियन कॉलेज, तो उसका जो कॉलेजिएट स्कूल था उसको था सेंटीनियल स्कूल। तो सेंटीनियल स्कूल में मेरी पढ़ाई हुई। पहले वो हेडमास्टर वॉटसन थे, वॉटसन के बाद लाल हुए, इमैनुअल लाल। तो अंग्रेजी पढ़ाई अंग्रेजी से ही शुरू हुई और उसी ज़माने में मुंशी जी ने मुझको घर पे उर्दू पढ़ाई।
कुछ समय पश्चात Munshi Premchand को बंबई जाना पड़ा और Amrit Rai को इलाहाबाद की कायस्थ पाठशाला से पढ़ाई करनी पड़ी।
किशोरावस्था से ही Amrit Rai ने लेखन आरंभ कर दिया था। उनकी रचनाएँ बालक, बाल सखा, किशोर, वानर, भारत आदि पत्रिकाओं में छपती रहीं।
Amrit Rai ने बनारस के क्वींस कॉलेज से इंटरमीडिएट किया। अपने उस समय के लेखन के विषय में बताते हुए Amrit Rai ने कहा था,
मैं लिख रहा हूँ, समझ लो कि सन चौंतीस पैंतीस से लिख रहा हूँ जब मैं बच्चा था, और मेरी तमाम पुरानी चीज़ें बा, बालक में, बाल सखा में, किशोर में, वानर में तुमको मिलेंगी चौंतीस पैंतीस में। उसके बाद मेरी पहली जो वयस्क रचना है ना, जिसको मैं वयस्क मानता हूँ, वो दिसंबर छत्तीस में भारत में छपी थी। उस समय मैं हाई स्कूल करके इंटरमीडिएट के पहले साल में था, बनारस में क्वींस कॉलेज में। चालीस इकतालीस के बाद का कोई नहीं, सचेत भारत में एक मेरी चीज़ छपी थी, हम रखेल।
Amrit Rai ने 1940 में इलाहाबाद विश्वविद्यालय से हिंदी साहित्य में स्नातक और 1942 में अंग्रेजी साहित्य में स्नातकोत्तर की परीक्षा उत्तीर्ण की।
अपनी पढ़ाई के दौरान वो मार्क्सवादी विचारधारा से प्रभावित हुए। वो स्वतंत्रता संग्राम में भी भाग लेने लगे। Amrit Rai विश्वविद्यालय के माहौल से अलग सामान्य वर्ग के जीवन से ज्यादा जुड़े थे। उनके उस समय के लेखन पर उनकी विचारधारा का भी प्रभाव रहा।
एक लेखक और राजनीतिक विचारधारा के बीच के सामंजस्य के बारे में उन्होंने कहा था,
राजनीतिक चेतना की धारा अलग चलती रही और लेखन की धारा अलग चलती रही, इस तरह से होता नहीं ज़िंदगी का खेल।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
बड़ा ही अंतर्गुम्फित, बड़ा ही संश्लिष्ट, बड़ा ही रहस्यपूर्ण वो सब व्यापार है।
This is All India Radio Archives recording.
इसलिए ये कहना कि अलग रहती है, कोई इस तरीके से एक दफे चाहे भी कितनों द्रविड़ प्राणायाम करे कि वो अपने मन के अलग अलग इस तरह के कोटर बना सके तो बना सकता नहीं।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
एक जो आदमी की समग्र दृष्टि बनती है दुनिया को देखने की, अपने को देखने की, समाज के प्रश्नों को उन्हीं के संग लगा लिपटा ये भी है।
This is All India Radio Archives recording.
होगा, कुछ लोग ऐसे होते होंगे जो कि केवल राजनीतिक दृष्टि जिनके पास रहती है, लेकिन लेखक तो भैया मुख्यतः अपनी मानवीय संवेदना से चलता है, जिसको कि वही उसकी पूंजी है, उसको उसकी समग्र सामाजिक राजनीतिक दृष्टि जो है और जैसे समृद्ध करती है, संपन्न करती है, उसको रूप देती है, उसको अपना उसका आयाम देती है, लेकिन होता सब मानवीय संवेदना के स्तर पर है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording. ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
लेकिन वो मानवीय संवेदना हवा में होने वाली मानवीय संवेदना नहीं है, वो होती है आपकी इसी जानी पहचानी दुनिया में।
This is All India Radio Archives recording. पढ़ाई के उपरांत Amrit Rai ने नौकरी करने की जगह अपने पिता की पत्रिका हंस के संपादन को जारी रखने का निर्णय लिया और साथ साथ अपना लेखन भी जारी रखा।
1943 में उन्होंने महादेवी वर्मा और अन्य साहित्यकारों के साथ मिलकर बंगाल के अकाल पीड़ितों की सहायता के लिए एक पुस्तक बंग दर्शन लिखी। इसी दौरान उनका विवाह सुभद्रा कुमारी चौहान की बेटी सुधा से हुआ।
Munshi Premchand द्वारा प्रकाशित पत्रिका हंस से कौन कौन से प्रसिद्ध लेखक उनके समय में जुड़े हुए थे, Amrit Rai ने बताया था।
एक बड़ी आंतरिक तृप्ति हुई कि सचमुच हंस कैसा प्रतिनिधि पत्र था समस्त प्रगतिशील चेतना का। मुक्तिबोध, केदार, भवानी मिश्र, रांगेय राघव, हरिनारायण व्यास, शिवमंगल सिंह सुमन, कौन नहीं वहाँ कवियों में, सभी रंग इंद्रधनुष के और बड़ी संख्या में निरंतर लिखा है, जैसा फिर कभी कहीं लिखा ही नहीं।
ये आकाशवाणी संग्रहालय This is All India Radio Archive.
देखा कि भारती और रघुवीर सहाय की भी कई आरंभिक रचनाएँ वहाँ उपस्थित हैं। राहुल ने तो जैसे बराबर लिखाई है, अद्भुत आभारी ये सब सामग्री है, देखकर अच्छा लगा।
Amrit Rai ने लगभग 125 कहानियाँ लिखीं। उनके 12 कहानी संग्रह प्रकाशित हुए, जिनमें प्रमुख हैं जीवन के पहलू, इतिहास, लाल धरती, कटघरे, विद्रोह, घायल की गति घायल जाने आदि।
Amrit Rai की कहानियों में जीवन के धरातल से जुड़े पात्र संघर्षशील होते हैं। उनका लेखन आर्थिक, सामाजिक ताने बाने के इर्द गिर्द घूमता है। वो अपनी विचारधारा की लकीर पर तो चलते हैं, पर बुद्धिवादी का मुखौटा नहीं लगाते।
उनकी प्रतिनिधि कहानियाँ हैं हम रखेल, मरुस्थल, प्रश्न, पति पत्नी, कस्बे का एक दिन आदि। कहानी कस्बे का एक दिन के विषय में उन्होंने कहा था।
कस्बे का एक दिन लिखते समय मुझे गोरकी का कॉमरेड स्केच याद आया था और मैंने चाहा था कि अपने स्केच में मैं समाज के उन तत्वों की ओर भी संकेत कर सकूँ जो कस्बे की गडमड ज़िंदगी को सुचारू और सुव्यवस्थित रूप देने के लिए प्रयत्नशील हैं और एक दिन जिनकी जीत होगी।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की This is All India Radio Archives recording.
लेकिन तब भी मैं वैसा नहीं कर सका। ये कुछ अंशों में मेरी अपनी अक्षमता भी है। इस अर्थ में कि मेरे पास वो तेज निगाहें नहीं है जो समाज के उन तत्वों को जब केवल बीज रूप में है देख सकें।
ये आकाशवाणी संग्रहालय
पर बात इतनी ही नहीं है। लेखक जिस सामाजिक परिवेश, जिन पात्रों और जिस कथा वस्तु को लेकर चलता है, वे भी एक हद तक लेखक को एक खास निष्पत्ति की ओर जाने पर विवश करते हैं।
This is All India Radio Archives recording.
कस्बे का एक दिन में नवनिर्माण के तत्वों की सूचना न होने के पीछे मेरी अक्षमता के साथ साथ उस सम, उस सामग्री की आंतरिक अक्षमता भी है जिसने sketch के ईंट गारे का काम किया है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग। This is All India Radio Archives recording.
इस प्रश्न पर विचार करते समय इन दोनों ही बातों का ध्यान रखना पड़ेगा और पूरी कहानी या स्केच पर इसी सम्यक दृष्टि से विचार करना पड़ेगा। और लेखक भविष्य को वर्तमान के पर्दे पर फेंक पाता है या नहीं फेंक पाता।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
इससे ज़्यादा बड़ी बात यह है कि वो अपने साथ और अपने पाठक के साथ छल नहीं करता।
कहानियों से इतर Amrit Rai ने विविध विधाओं में भी लिखा। नाटक संग्रह आज अभी, यात्रा वृत्त, सुबह के रंग, हास्य व्यंग रचनाएँ आनंदम, बतरस, जीवनी प्रेमचंद, कलम का सिपाही, समालोचनात्मक पुस्तकें नई समीक्षा, विचारधारा और साहित्य आदि उनकी प्रमुख रचनाएँ हैं।
अपने कहानी लेखन के विषय में बताते हुए Amrit Rai ने कहा था।
लेखन का सृजन का रस जो निर्झरित होता है वो निर्झरित ही नहीं हो सकता जब तक उसके साथ कहीं कोई सत्य असत्य न्याय अन्याय सुंदर सुंदर ये जो मूलभूत चीज़ें हैं इनका प्रश्न न जुड़ा हुआ ये कहानियाँ हैं हम रखेल है मरुस्थल है पति पत्नी है और मुंशी जी है तीन चित्र है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की recording. This is All India Radio Archives.
इनमें जो हम मेरी राजनीतिक चेतना एक होती है जिसको अंग्रेज़ी में छोटे आर से आप लिख सकते हो।
ये आकाशवाणी संग्रहालय
हम रखेल कहानी को देखिए। हम रखेल कहानी में क्या है? अभी अपने गांव के फाग से लौट कर आया हूँ।
This is All India Radio Archives recording.
रंग अबीर गुलाल और मिला हूँ रजेसरी से जो नारी है और महेश्वरी से जो नर है और नंदेसरी से जो रखेल है यानी नारी नहीं नर नहीं मानव नहीं पशु नहीं सबके बीच एक अधकचरा समझौता।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
Rajesari Maheshwari Nandesari और मैं। इस तरह से कहानी शुरू होती है। तो आप ही देखिए रजेसरी जो कैशोर्य से उछलकर सीधे मातृत्व में जा ढेर हो गई है जिसे खुद अभी आंचल की ओर चाहिए और जो अपने पति के घने बालों वाले सीने में मुंह धसाने के बजाय माँ के वक्ष में लग जाना चाहती है ऐसी Rajesari.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
सात बरस उसकी शादी को हुए हैं अब वो इक्कीस की है कुछ माह कम। अब आप इसमें देखिए कि इसमें स्पष्ट है कि इस आद, आदमी ले, लेखक का मन किधर है। इस तरह की शादी जो कि चौदह बरस की उम्र में होती है और इक्कीस बरस की उम्र में उसके बच्चे बच्चे हो गए रहते हैं ये उसका मन ऐसी उस पर नहीं है।
स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद Amrit Rai को उनकी मार्क्सवादी विचारधारा के कारण गिरफ्तार करके इलाहाबाद और बनारस में कारावास में डाल दिया गया। कारावास में उन्होंने अपना उपन्यास बीज लिखा, जो उन्नीस सौ बावन में प्रकाशित हुआ।
उन्होंने जो उपन्यास लिखे उनमें नागफनी का देश, हाथी के दांत, भटियाली, जंगल, धुआं आदि उल्लेखनीय हैं। बीज उपन्यास के बारे में उन्होंने कहा था,
पीठिका तो उसकी राजनीतिक ज़रूर है और राजनीतिक पीठिका होने में मैं कोई बुराई भी नहीं देखता। और नंबर दो वही उस वक्त की मेरी ज़िंदगी थी।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
मैं पार्टी में कम्युनिस्ट party में बहुत निष्ठापूर्वक बहुत लगन के साथ काम कर रहा था।
This is All India Radio Archives recording.
वही हड़तालें वही पुलिस वही प्रदर्शन वही पुलिस की मार धाड़ ये सब हम लोगों की ज़िंदगी का हिस्सा था।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
और वो उसी पीठिका पर एक कहानी कही गई।
This is All India Radio Archives recording.
लेकिन अगर आप उसको ध्यान से देखिएगा
All India Radio archives recording.
तो आप ये पाइएगा कि वो राजनीति की पीठिका ज़रूर है उसमें, लेकिन वो राजनीति जो है और वो क्रांतिकारी संवेदना के
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग This is All India Radio Archives recording.
आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
रूप में, क्रांति के प्रति लगाव के रूप में आती है और वो यूँ से Personalise कर ली गई है कि जो
This is All India Radio archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
मुख्य कहानी है वो सत्यवान और उषा के संबंध की कहानी है, पहले प्रेम के और बाद में उनके दाम्पत्य के, और
This is All India Radio Archives recording.
Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
किस तरीके से एक दंपति एक दूसरे के पास आते हैं जब वो एक दूसरे के सपनों को, एक दूसरे की तर्ज ज़िंदगी
This is All India Radio archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
को, जीवन शैली को शेयर करना शुरू करते हैं, भागीदार बनते हैं।
Amrit Rai ने पत्रिका हंस और नई कहानी का संपादन किया। वो प्रगतिशील लेखक संघ से भी जुड़े रहे। उन्हें मुंशी प्रेमचंद की जीवनी प्रेमचंद कलम का सिपाही के लिए उन्नीस में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
इसके अतिरिक्त उन्हें सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार और भारतीय अनुवाद परिषद पुरस्कार भी मिले। अपने लेखन के विषय में उन्होंने कहा था,
कि मैंने अपने भीतर से उठते हुए लफ्ज़ को ही ठीक लफ्ज़ समझा।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio archives recording.
मैं शब्दों की तलाश के लिए मैं कोश में नहीं जाता, मैं आँख मूंद कर अपने भीतर बैठता हूँ और मुझको शब्द मिलता है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
जब लिखना शुरू किया तो चूँकि जिस ज़बान में सोचता था, जिस ज़बान में बात करता था, वही ज़बान लिखता था, वही मुझको सहज लगती थी, तो वो मैं लिखने लगा।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio archives recording.
लेकिन स्पष्ट है कि जिस जो सहज भाषा है वो ज़रूरी नहीं है कि वो सरल भाषा हो।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
संदर्भ के हिसाब से भाषा भी चढ़ती उतरती है, लेकिन बस
This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
आदमी अगर इतना सावधान रहे कि वो अपने प्रति, अपने उस अनुभव के प्रति, अनुभूति के प्रति, संवेदना के प्रति उसके
This is All India Radio archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
कान इतने सधे हुए हों कि शब्दों की गूंज और Anugoonj सुन सके वो।
This is All India Radio Archives recording.
बहुत बार लगभग समानार्थक पर्यायवाची शब्द आठ आठ, दस दस, पंद्रह पंद्रह मेरे पास उभर के आते हैं, लेकिन उन सब में शब्द जो ठीक शब्द है,
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
जिसको फ्लोबेर ने लेमो जुस्त का जस्ट वर्ड, वो एक ही है, वो एक ही होगा, किसी भी हालत में एक ही होगा, दो नहीं होगा।
This is All India Radio Archives recording.
तो उसका लेकिन आपके पास साउंडिंग बोर्ड होना चाहिए।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
मेरे ख्याल से ये एक सिद्धि है जो कि धीमे धीमे मिलती होगी, लेकिन बड़ा मज़ा आता है।
This is All India Radio archives recording.
इसलिए मुझको कभी कोई, मैंने कभी परवाह नहीं की कि कोई मेरी भाषा को क्या कहता है।
14 अगस्त 1996 को इलाहाबाद में 75 वर्ष की आयु में उनका निधन हो गया। आपको अनुगूंज की आज की ये कड़ी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा।
तो अब हमें यानी मंगत राम,
और तपस्या को दीजिए अनुमति।
नमस्कार।
नमस्कार।